वेपन बनाना, मुझे नहीं लगता कि देश के इतिहास में इतनी खुलेआम गुंडागर्दी।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान एक्स पर लिख रहे हैं कि ED Arvind Kejriwal की सोच को कैद नहीं कर सकती, लेकिन bjp आरोप ये लगा रही है कि सोच तो भ्रष्टाचार की है, भ्रष्टाचार की गंगा बह रही थी, तो यहाँ पर लोगों को समझाने की एक चुनौती भी आपके सामने मुंह बाए खड़ी है।
संदीप जी, मैं एक चीज कहना चाहूंगा।
जी
संदीप जी, मैं एक केवल एक चीज कहना चाहूंगा कि आज भा-, भाजपा के प्रवक्ता जब ये चीज कहते हैं कि भ्रष्टाचार हुआ है दिल्ली के एक्साइज पॉलिसी में, तो आज हंसी आती है। क्यों? क्योंकि ये पहला केस है जिसमें दो साल से जांच चल रही है, पाँच सौ से ज्यादा रेड हो चुकी है, एक हजार से ज्यादा विटनेसेस समन किए जा रहे हैं, लेकिन एक चवन्नी तक नहीं मिली भाजपा को। एक चवन्नी, एक नया रुपया आम आदमी पार्टी के पास पहुंचा वो नहीं मिला। लेकिन एक शराब कंपनी जिसका दिल्ली लिकर पॉलिसी में इनका भाग था, उस पर जब रेड पड़ी तो उसने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए bjp को पैसे दे दिए, उसकी तो पूरी मनी ट्रेल इलेक्टोरल बॉन्ड के डेटा में आ गई। तो आज तो ED को भाजपा के मुख्यालय पे जाना चाहिए था रात को यह पूछने के लिए कि दीजिए शराब नीति का पैसा। लेकिन ED अगर Arvind Kejriwal के घर पे जा रही है, जहां पे अब तक आम आदमी पार्टी के एक भी नेता के पास एक चवन्नी नहीं मिली, इसका मतलब साफ है कि यहां पे मकसद भ्रष्टाचार की इन्वेस्टिगेशन करना नहीं है, राजनीतिक मकसद है। Arvind Kejriwal जी को, अ, लोकसभा चुनाव में नहीं कैंपेन करना है, आम आदमी पार्टी को नुकसान पहुंचे, केवल एक ही मकसद है। और ये मेरे ख्याल से दिल्ली की जनता को हरगिज मंजूर नहीं होगा।
तो कानूनी कार्रवाई है, भ्रष्टाचार पर छापेमारी और कार्रवाई, उसको राजनीतिक रंग भी दिया जा रहा है।
देश की जनता आज Arvind Kejriwal जी के साथ खड़ी होगी।
केंद्र सरकार की तरफ से बेजा इस्तेमाल हो रहा है संस्थाओं का, या विपक्ष की दाल में भी कुछ काला है। पर अभी खबर हमारी निगाहें बनी हुई हैं Arvind Kejriwal के घर पर। वहां की ताज़ा तस्वीरें भी मैं आपको दिखाने वाला हूं। मेरे दो सहयोगी वरुण जैन और दीपक रावत मौके पर ही अब मौजूद भी हैं, रास्ते में बल्कि पहुंच रहे हैं। दीपक, ताज़ा अपडेट क्या है?
जी देखिए संदीप जी, फिलहाल सुप्रीम कोर्ट तो पहुंच गई है आम आदमी पार्टी Arvind Kejriwal, और इस वक्त जो कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल हैं उनसे संपर्क किया जा रहा है। कोशिश ये की जा रही है कि चीफ जस्टिस तक जानकारी दे दी जाए कि इस तरीके से Arvind Kejriwal को, एक मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। और जिस तरीके की खबर आ रही है कि अभी जो पूछताछ की जो बात चल रही थी वो पूछताछ भी अब शुरू हो गई Arvind Kejriwal से। उनके फोन बंद कर, कर दिए गए क्योंकि जो तमाम पार्टी के नेता वहां पर पहुंच रहे हैं उन्हें ना अंदर जाने दिया जा रहा है, ना उनका फोन से संपर्क हो पा रहा है Arvind Kejriwal उनके परिवार से। तो जाहिर तौर पर उनके फोन जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं, ED ने अपने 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 पास रख लिए हैं और किसी से कोई बात।
तो बड़ी खबर आप इस वक्त ये दे रहे हैं, पूछताछ भी बाकायदा शुरू हो गई है Arvind Kejriwal से।
जी बिल्कुल बिल्कुल पूछताछ इस मामले में शुरू हो गई जो अभी की जानकारी मिल रही है। और जिस तरीके से कहा जा रहा था कि सिर्फ समन दिया जाएगा, लेकिन ये जो खबर आ रही है कि पूछताछ शुरू हो गई है, तो ये मान के चलिए संदीप जी, अगर पूछताछ में ED को लगता है कि वो संतुष्ट नहीं है सवालों के जो जवाब मिल रहे हैं उससे, तो ED की टीम जो है Arvind Kejriwal को अपने साथ दफ्तर भी ले जा सकती है।
ये ये आ, दीपक दीपक अब मैं आपको 4 अक्टूबर 2023 के दिन ले जाना चाहूंगा।
ये पहले हमने जानकारी दे दी थी और इस सूत्रों के हवाले से जानकारी आ भी रही थी।
यह इतिहास दोहरा रहा है कि अपने आप को। संजय सिंह के घर भी ऐसे ही ED गई थी, फिर पूछताछ हुई और शाम होते होते हिरासत में ले लिया गया था। यह वही एक फ्लैशबैक दिख रहा है कि आपको, आप उस वक्त भी संजय सिंह के घर मौजूद थे।
जी बिल्कुल, उस दिन मैं खुद वहां पर मौजूद था संदीप जी, और ये मैं आपको बता दूं उस वक्त संजय सिंह को कोई समन भी नहीं भेजा गया था, सिर्फ ED की टीम गई थी पूछताछ के लिए।
हाँ।
यह कहा गया था कि पूछताछ के लिए आई है, कुछ रेड करना है, कोई किसी प्रकार का पहले कोई जानकारी नहीं थी, कोई समन भी नहीं दिया गया था। अचानक टीम पहुंची थी, पूछताछ हुई, घंटों की पूछताछ हुई, करीबन सुबह के वक्त टीम आ गई थी और शाम तक पूछताछ होती रही।
हाँ बिल्कुल।
और फिर अचानक से खबर आती है कि संजय सिंह की गिरफ्तारी होनी है, उन्हें ले जाना, और एकदम से भगदड़ मचनी शुरू हो गई और संजय सिंह गिरफ्तार हो गए। हालांकि इससे पहले जब मनीष सिसोदिया की मैं बात बताऊं तो मनीष सिसोदिया के मामले में सीबीआई ने उनकी गिरफ्तारी की थी, तब मनीष सिसोदिया खुद सीबीआई दफ्तर गए थे, उनको बुलाया गया था, सीबीआई दफ्तर में कई घंटों की पूछताछ हुई और शाम को खबर आई कि उनको गिरफ्तार कर दिया गया। तो कुछ ऐसे ही मामला जो है Arvind Kejriwal को अपने मामले में लग रहा था, इसीलिए वो बार बार ये कहते रहे कि समन एक बहाना है, उनको सिर्फ ED दफ्तर बुलाना है ताकि वहां पर उनकी गिरफ्तारी हो सके। और यही वजह है कि आम आदमी पार्टी के तमाम प्रवक्ता नेता लगातार ये बयान देने की करते रहे, बयान देते रहे कि Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करना चाहते हैं, चुनाव से पहले गिरफ्तार करना चाहते हैं। यही वजह है कि उन्हें समन पर समन भेजे जा रहे हैं, जबकि खुद ED इस मामले को लेकर कोर्ट में गई है, कोर्ट ने तारीखें दे रखी है, राउज एवेन्यू कोर्ट में एक अप्रैल को सुनवाई होनी है, हाई कोर्ट में बाईस अप्रैल को सुनवाई होनी है, उसका भी इंतजार ED ने नहीं किया और ED आज Arvind Kejriwal के घर पर पहुंच गई है, पूछताछ शुरू हो गई है। और यह कहा जा रहा है कि अगर संतुष्ट नहीं लगती है ED की टीम सवा, सवालों के जो जवाब मिले उनसे, तो ED की टीम आज Arvind Kejriwal को अपने साथ भी ले जा सकती है।
वो तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग एक प्रोसीजर होता है कि जांच में सहयोग नहीं दिया, सवालों से कन्नी काटते दिखे और संस्थाओं के जो सवाल होते हैं, जांच एजेंसियों के सवाल, उनको पूरी तरह से सेटिस्फाई करना भी अच्छी खासी टेढ़ी खीर होती है।
संदीप जी।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।